नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है आज की बड़ी खबर। आज की खबर में हम चर्चा करने जा रहे हैं नीति आयोग के उपाध्यक्ष का इस्तीफा तथा नीति आयोग की संरचना और भूमिका पर। सत्र को प्रारंभ करने से पूर्व एक महत्वपूर्ण उद्घोषणा BYJU'S एग्जाम प्रेप के द्वारा संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा यानी Prelims 2022 जो जून में होने जा रही है, उसको ध्यान में रखकर एक निःशुल्क क्रैश कोर्स का आयोजन 27 अप्रैल से किया जा रहा है। इससे संबंधित कक्षाएं 27 अप्रैल से ही प्रतिदिन सुबह 10 बजे से 12 बजे तक हमारे YouTube चैनल पर लाइव आयोजित की जाएंगी। इसके माध्यम से आप प्रारंभिक परीक्षा 2022 के लिए पिछले एक साल के करंट अफेयर्स के साथ-साथ 2020-21 के महत्वपूर्ण विषयों को भी रिवाइज कर पाने में सक्षम होंगे। यदि आप इसका लाभ उठाना चाहते हैं तो आज ही हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम ये देख लेते हैं कि नीति आयोग चर्चा में क्यों है। तो नीति आयोग एक बार फिर से चर्चा में है क्योंकि नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार के इस्तीफे के बाद हाल ही में सरकार के द्वारा सुमन बेरी को नीति आयोग का नवीन उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है, जो 1 मई 2022 से कार्यभार संभालेंगे। उल्लेखनीय है कि राजीव कुमार के द्वारा अगस्त 2017 में तत्कालीन उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया के नीति आयोग से जाने के बाद आयोग के उपाध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला गया था। नीति आयोग के जो भावी उपाध्यक्ष हैं सुमन बेरी, इससे पहले National Council of Applied Economic Research New Delhi के महानिदेशक के रूप में कार्य किए हैं। वह है प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद, सांख्यिकीय आयोग और मौद्रिक नीति पर भारतीय रिजर्व बैंक की तकनीकी सलाहकार समिति आदि के भी सदस्य थे। इस पृष्ठभूमि में हमें नीति आयोग, उसकी पृष्ठभूमि, इसके कार्य और इसकी संरचना आदि को समझना महत्वपूर्ण हो जाता है। यदि हम नीति आयोग की पृष्ठभूमि के बारे में आपको बताने का प्रयास करें तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा भारत की कृषि आधारित अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के उद्देश्य से एक संगठन स्थापित किया गया था, जिसे योजना आयोग के नाम से जाना जाता था। यह मुख्य रूप से भारत में पंचवर्षीय योजनाओं के निर्माण के द्वारा भारत के विकास का एक महत्वपूर्ण प्रयास था। आगे आने वाले सालों में इसने न केवल पंचवर्षीय योजनाओं के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, अपितु कुछ मामलों में तो यह एक प्रकार के समानांतर कैबिनेट के रूप में भी विकसित हो गया था। योजना आयोग को राज्यों को विवेकाधीन रूप में केंद्रीय फंड से धन आवंटन करने की भी शक्ति प्राप्त थी, जिससे यह संगठन अनेक बार संघवाद की आलोचना के रूप में भी देखा जाने लगा था। इसके चलते अनेक बार इसकी कार्यप्रणाली पर भी प्रश्न उठाए गए, जैसे कि 2012 में योजना आयोग पर यह आरोप लगाया गया कि योजना आयोग ने अपने कार्यालय में स्थित शौचालयों के नवीनीकरण पर ही 30 लाख से अधिक रुपए खर्च कर दिए थे। यही कारण है कि 2015 में एक नवीन संगठन अस्तित्व में आता है, जिसे आज हम नीति आयोग के रूप में जानते हैं। हमें नीति आयोग के विकास को भी समझने की आवश्यकता है। नीति आयोग का गठन 1 जनवरी 2015 को हुआ था। संस्कृत में नीति शब्द का अर्थ है नैतिकता, व्यवहार या मार्गदर्शन, लेकिन वर्तमान संदर्भ में इसका अर्थ है नीति, और ये अंग्रेजी के NITI शब्द से मिला है, जिसका पूरा नाम है national institution for transforming India, यानी भारत को बदलाव करने के लिए स्थापित किया गया राष्ट्रीय संस्थान। और इस रूप में यह देश की प्रमुख नीति निर्माण संस्था है, जिससे देश के आर्थिक विकास को गति देने की अपेक्षा की जाती है। इसका उद्देश्य एक मजबूत राज्य का निर्माण करना है, जो एक गतिशील और मजबूत राष्ट्र बनाने में मदद करने जा रहा है। इससे भारत को विश्व की एक प्रमुख अर्थव्यवस्था के रूप में भी उभरने में मदद मिल सकती है। इस संदर्भ में नीति आयोग के निर्माण में गठित टीम इंडिया हब और नॉलेज एंड इनोवेशन हब नामक दो केंद्र महत्वपूर्ण हो जाते हैं। इसमें मुख्य रूप से टीम इंडिया हब या टीम इंडिया केंद्र सरकार के साथ भारतीय राज्यों की भागीदारी की ओर जाता है और नॉलेज एंड इनोवेशन हब संस्थान की थिंक टैंक क्षमताओं का निर्माण करता है। यदि हम नीति आयोग के प्रशासनिक ढांचे अथवा संरचना की बात करें तो आपको ये ध्यान रखना है कि नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वह प्रधानमंत्री होते हैं, जबकि इसके उपाध्यक्ष की नियुक्ति प्रधानमंत्री के द्वारा ही की जाती है। नीति आयोग में शासी परिषद सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल आदि से मिलकर बनी संस्था होती है। इसमें क्षेत्रीय परिषद विशिष्ट क्षेत्रीय मुद्दों को संबोधित करने के लिए प्रधानमंत्री या उनके नामित व्यक्ति की अध्यक्षता में मुख्यमंत्रियों और उपराज्यपालों को शामिल करती है। इसके अलावा इसमें एड हॉक मेंबरशिप यानी तदर्थ सदस्यता का भी महत्वपूर्ण स्थान है, जिसमें रोटेशन के आधार पर प्रमुख अनुसंधान संस्थानों से पदेन क्षमता में दो सदस्य शामिल होते हैं। इसमें पदेन सदस्यों की भी महत्ता है, जिसके अंतर्गत प्रधानमंत्री के द्वारा नामित किए जाने वाले केंद्रीय मंत्रिपरिषद से अधिकतम चार सदस्यों को शामिल किया जाता है। इसके अतिरिक्त नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी भारत सरकार के सचिव के पद के समान होते हैं, जो एक निश्चित कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री के द्वारा ही नियुक्त किए जाते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें समय-समय पर विशेष आमंत्रित व्यक्ति भी बुलाए जाते हैं, जो प्रधानमंत्री के द्वारा नामित विशेषज्ञ अथवा क्षेत्र विशिष्ट डोमेन ज्ञान विशेषज्ञ होते हैं। आप इस चित्र में भी नीति आयोग के ढांचे या संरचना को देख सकते हैं। नीति आयोग बृहत्तर रूप में किन उद्देश्यों के लिए स्थापित किया गया है, हमें यह भी समझने की आवश्यकता है। इसकी स्थापना का मूल उद्देश्य सहकारी संघवाद को बढ़ावा देना है, जिसके लिए इसके द्वारा निरंतर आधार पर राज्यों के साथ वार्ता की जाती है, जो आगे चलकर मजबूत राज्य और मजबूत राष्ट्र को बढ़ावा देते हैं। इसके द्वारा ग्राम स्तर पर विश्वसनीय योजनाएं बनाने के लिए भी राज्य सरकारों से सहयोग को बढ़ावा दिया जाता है, जिसके लिए भी नीति आयोग के द्वारा विविध प्रकार के मैकेनिज्म आदि का विकास किया गया है। इसके अतिरिक्त नीति आयोग आर्थिक प्रगति से संबंधित योजनाएं बनाते समय ऐसे क्षेत्रों और वर्गों पर विशेष ध्यान देता है जिनको अभी तक विकास का पर्याप्त लाभ हासिल नहीं हुआ है। इसके द्वारा आर्थिक नीति में ऐसे तत्व भी शामिल किए जाते हैं जो राष्ट्रीय सुरक्षा से संबंधित हितों को शामिल करते हैं। यह लगातार नवाचारी सुधारों के लिए फीडबैक मैकेनिज्म पर भी कार्य करता है, जिसके लिए वह राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न प्रकार की भागीदारी करके सहयोग को बढ़ावा देता है। मूल रूप से इसका उद्देश्य देश में ज्ञान, नवाचार और उद्यमिता से संबंधित सपोर्ट सिस्टम का विकास करना है। इसके लिए वह एक ऐसे प्लेटफॉर्म को बढ़ावा देता है जो अंतर क्षेत्रीय और अंतर विभागीय समस्याओं का भी निवारण कर पाने में सक्षम हो सकते हैं। इसके संदर्भ में इसके द्वारा स्टेट ऑफ द आर्ट संसाधन केंद्र स्थापित किए गए हैं जो सुशासन पर रिसर्च को बढ़ावा देते हैं। इसके अतिरिक्त नीति आयोग के द्वारा तकनीकी और क्षमता निर्माण पर भी अपेक्षापूर्ण बल दिया गया है। नीति आयोग के इन उद्देश्यों को आप इस चित्र में भी देख सकते हैं। हमें नीति आयोग से संबंधित कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को भी याद रखने की आवश्यकता है, जैसे कि आप इस बात को ध्यान रखेंगे कि 1 जनवरी 2015 को केंद्रीय मंत्रिमंडल के प्रस्ताव के माध्यम से नीति आयोग का गठन किया गया था। इस रूप में नीति आयोग एक गैर संवैधानिक और गैर सांविधिक निकाय है। हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि सार्वजनिक या निजी निवेश को प्रभावित करने में इसकी कोई भूमिका नहीं है। साथ ही दीर्घकालिक परिणामों जैसे कि डीमोनेटाइजेशन, विमुद्रीकरण, वस्तु और सेवा कर आदि पर निर्णय आदि से संबंधित नीति निर्माण में इसका कोई प्रत्यक्ष प्रभाव नहीं देखा जाता है। मूल रूप से नीति आयोग को एक थिंक टैंक माना जाता है। इसका तात्पर्य यह है कि नए विचारों को उत्पन्न करते समय यह उस समय की सरकार से एक सम्मानजनक बौद्धिक दूरी बनाकर रखता है। यह मूल रूप से सरकारों को महत्वपूर्ण इनपुट देने के लिए कार्य करता है और इसी रूप में इसके महत्व को समझे जाने की आवश्यकता है। आज की बड़ी खबर के आज के सत्र में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।